जवलपूर के मज़ौली के सोमा खुर्द ग्राम में रहने वाली एक महिला ने पहले अपने दो मासुम बच्छों को जहर दिया और उसके बाद खुद भी जहर खा कर जान दे दी एक साथ तीन लोगों की मौत से महिला का परिवार सक्टे में है पोलिस के मुताबिक अनुरादा नामक एक महिला के पती की एक साल पहले बिमारी के चलते मौत हो गई थी पती की मौत के बाद महिला अवसाद में थी और उसने इसी कारण अपने आज वर्षी बालक आदी और नौ वर्षी बालक को जहर देने के बाद खुद भी जहरेली वस्तू का सेवन कर आत्मत्या कर ली वोलिस ने महिला के घर से जहर की शेशी बरामत की है महिला के परिवार और गांफ के लोगों के बयान दर्ज कर मामले को जांच में लिया गया है दिनाग नौपार्च दौजार बीस के रातरी दो तीस बजे सी अस्पतार मजहुली से वाडवाय बालमिक आनन बालमिक त्वारा तहरी लेकर आया कि ग्राम सोमा खोड़की अन्दादा चौबे उतका पुत्र काना चौबे आठ वर्स आदी चौबे नौवर्स जो जहर खाने के कारण इलाजबाचते अस्पताल आये थे जिनने इलाजबाद मेटकल काली जवर्पूर रिफार्ट किया गया है सुचना पर साना दर्ज कर जाच में रवाना हुए गटना इस्तल पर पहुंच कर पाया है निरिछण पर एक जहर की बोटल पाए गए पर यहनों से पूछ ताजबाच पर पता चला कि एक वर्स पूर्व मिर्थक्या अन्दाधा चौबे का पती जो टीवी की बिमारी से प हो चुका है और होने के पश्चाक से मिर्थक्या काफी अवसाद में रिप्रेशन में थी जिसके कारण वह लोगों से मिलना दिवनावी करम अबाचित भी कम कर दिया था और आज सर्पंच वा अन साच्चियों सभी सम्भण में पूछ ताच की गई है जिन्होंने बताया कि अवसाद के कारण ही संभौता है उसने आत्मत्या की है ऐसे समय पे चुकि अभी एक जीवन साथी को छोड़ने के बाद निश्चित रूप से अवसाद आना सभाविक बात है और यह एक दुखत गटना है इस समय में जाच की जा रही है आगे जो भी तर्थे आएंगे उस पर कारवाई की जाएगे